नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar MEDIA. दोस्तों, आपको ये तो पता चल गया होगा कि Sushant Singh Rajput की AIIMS के डॉक्टरों ने एक रिपोर्ट तैयार करी है और इस रिपोर्ट को सीबीआई को भी सौंप दिया गया। और ये रिपोर्ट जो AIIMS के डॉक्टरों के द्वारा तैयार की गई थी, इस रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है कि सुशांत के साथ जो कुछ भी हुआ वो बिल्कुल सुशांत ने ही सब कुछ जानबूझ करके किया था। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि एक ऑडियो वायरल हुई है और ये ऑडियो किसी और की नहीं बल्कि उस डॉक्टर की है जो कि AIIMS के डॉक्टर हैं सुधीर गुप्ता। जी हाँ, इनका लीक्ड ऑडियो आ चुका है आप सामने और बोल रहे हैं कि सुशांत के साथ एक बड़ी घटना को अंजाम दिया गया था, मतलब कि सुशांत के साथ जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ किसी और ने किया था। और ये ऑडियो वायरल होने के बाद कहीं ना कहीं अब डॉक्टर सुधीर गुप्ता पर भी सीबीआई का शिकंजा कसता ही जाएगा। इसलिए हमारा ये वीडियो आप अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेता Sushant Singh Rajput मामले में एक नया मोड़ आ चुका है। AIIMS के डॉक्टर सुधीर गुप्ता का एक ऑडियो टैप लीक हो चुका है जिसमें वह मान रहे हैं कि सुशांत के साथ एक बड़ी घटना हुई थी। यह ऑडियो टैप तब का बताया जा रहा है जब उन्होंने सुशांत की फोटो देखी थी, लेकिन जब जांच हुई तो उन्होंने इसको एक ऐसी घटना करार जो कि सुशांत ने खुद दिया था, यानी कि सुशांत ने खुद जानबूझ करके इस दुनिया को छोड़ने का फैसला लिया था। इसके साथ ही ये ऑडियो टैप ऐसे समय में सामने आया है जब कुछ ही दिनों पहले AIIMS की फॉरेंसिक रिपोर्ट में सुशांत की घटना की थ्योरी को नकार दिया गया था। बता दें कि सुधीर गुप्ता उसी टीम के हेड हैं जिन्होंने सुशांत केस की फॉरेंसिक रिपोर्ट सौंपी थी। टाइम्स ऑफ इंडिया के अनुसार इस ऑडियो टैप में डॉक्टर गुप्ता का कहना है कि जब सबसे पहले तस्वीरें उनके सामने आई थीं, उन्हें देखकर ऐसा लगता था कि सुशांत के साथ एक बड़ी घटना को अंजाम दिया गया है और किसी और ने सुशांत को मजबूर किया, जिसकी वजह से सुशांत को ये दुनिया छोड़ना पड़ा। हालांकि बाद में AIIMS के फोरेंसिक पैनल की रिपोर्ट में कहा गया कि सुशांत के साथ जो बड़ी घटना हुई है उसमें सुशांत ही उसकी बड़ी वजह थे। AIIMS की इस रिपोर्ट से सुशांत की फैमिली भी संतुष्ट नहीं थी और सुशांत की फैमिली लगातार इस बात की गुहार लगाती रही वो एक बार फिर से इस केस को जांच करने के लिए कहेंगे। साथ ही आपको बता दें कि लगातार सीबीआई पर भी अब उंगलियां उठने लग गई हैं, क्योंकि सीबीआई भी इस केस में बहुत ही स्लो जांच कर रही है और सीबीआई को भी अभी तक किसी भी तरह से ऐसे सबूत नहीं मिल पाए हैं जिससे कि ये साबित हो सके कि सुशांत के साथ जो घटना हुई है, यानी कि सुशांत को किसी और ने टपकाया है। तो कुल मिलाकर के एक और बड़ी जो खबर आ रही है वो ये है कि AIIMS की रिपोर्ट सामने आने के बाद एक बार फिर से हंगामा मच चुका है। जी हाँ, फॉरेंसिक रिपोर्ट में सुशांत के साथ हुई घटना को खारिज करते हुए कहा गया है कि जिन हालातों में सुशांत के साथ ये सब कुछ हुआ वो बताती है कि इसमें किसी किस्म का फाउल प्ले नहीं है और ये एक तरह से ऐसी घटना है जो कि सुशांत ने खुद अंजाम दिया। साथ ही AIIMS मेडिकल बोर्ड ने सोमवार को सीबीआई के साथ अपनी जांच रिपोर्ट कूपर अस्पताल द्वारा निकाले गए निष्कर्षों के साथ शेयर भी की थी। साफ है कि अब AIIMS की रिपोर्ट मिलने के बाद सीबीआई इस मामले की जांच में इस तरह से करेगी कि कहीं सुशांत ने खुद इस घटना को तो अंजाम नहीं दिया, इस एंगल से अब सीबीआई को जांच करना पड़ेगा। यानी अब आगे की तफ्तीश में इस सवाल का जवाब ढूंढा जाएगा कि अगर सुशांत ने इस घटना को खुद अंजाम दिया तो उसकी क्या वजह थी, क्या उनके ऊपर किसी ने दबाव डाला या फिर किसी तरह से सुशांत को मजबूर किया गया ये सब कुछ करने के लिए। लेकिन AIIMS के डॉक्टरों की जो ऑडियो वायरल हुई है कहीं ना कहीं ये बताती है कि कहीं ना कहीं पहले AIIMS के डॉक्टरों को भी यही लग रहा था कि सुशांत के साथ जो घटना हुई है उसके पीछे कोई बड़ी वजह थी और साथ ही किसी और ने इस घटना को अंजाम दिया। लेकिन AIIMS की जो रिपोर्ट आई है उसके बाद बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि AIIMS के डॉक्टरों पर भी शक करने लग गए हैं, क्योंकि इससे पहले भी कुछ डॉक्टर ऐसे थे जिनकी रिपोर्ट आने के बाद उन पर भी शक किया जा रहा था। सुशांत की जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई थी तो आप सभी को याद होगा कि उस रिपोर्ट पर भी शक किया गया था और हर किसी का कहना था कि ये रिपोर्ट गलत है और डॉक्टरों के द्वारा जानबूझकर गलत रिपोर्ट तैयार की गई है। तो आप हमें कमेंट करके बताना कि क्या Sushant Singh Rajput के साथ जो कुछ भी हुआ वो सुशांत ने जानबूझकर के किया था या फिर किसी और का इसमें हाथ था। साथ ही आप हमारी मेहनत सफल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।